नमस्कार मैं अनुद्धत्ता नियूज संगर्श आज तक दोस्तो समुचा अंडमान निकोबार दीप समु करीब धाई साल पौने तीन साल कह लिजिए कोरोना के मार से जूचता रहा अब उबरने की कोशिश कर रहे हैं और करीब करीब उबर चुके हैं फिर से अंदेशा है इसके साथ साथ कही ना कही लोगों के जो काम रुके विये थे गरीब जनता की जो काम नहीं हो रहे थे इलेक्शन रुका हुआ था उस पे पावंदिया थी और इलेक्शन आखिरकार हुई और जनता में आजबंधी कि अब जो है कुछ जो है बेरोजगारी के मुद्दे पे या जो दाम जो जरूरत की चीजों के दाम है वो बढ़ रहे हैं इस मुद्दे पे कुछ रियायत मिलेगी इसके अलावा जो काउंसिल का इलेक्शन हुआ मिंस्विपल काउंसिल एक आज की नजरों से देख रहे थे जनता कि मिंस्विपल काउंसिल में अब हमारे चुनिंदा इलेक्टेट काउंसिलर बैठे हैं अब हमारे फुटपाद बनने हैं, हमारे वाल्स बनने हैं, कहीं सोचालाय बनना है, इस तरह के जो काम आमतोर पे लोग उम्मीद लगाये बैठे थे, काउंसिल से, अचानक से एक नियूस जो खबर हमने कल देखी, वो विशय बिल्कुल हटकर था, और कहीं न कहीं जनता के उ पहुचाने वाली थी, कि मिन्सिपल काउंसिल इन मुद्दों पे ना जाकर, एक आपसी कोई रंजिश लग रहा है, जिसके चलते काफी माहौल गरमाया हुआ है, जिसमें आप लोगोंने देखा होगा, वाइस चेर्मेन, जो है सिनियर वाइस चेर्मेन, अजीजूर रह्मा ऐसे वाइलेशन है, वाइलेटेड बिल्लिंग्स है, जो बने है, लेकिन ये तब तक सही लग रहा था, लेकिन उसके बाद तुरंत कहीं न कहीं किसी एग वक्ती पे आके वो केंदरित हो गया, ऐसा लग रहा था कि जैसे कोई आपसी रंजिश का मामला हो, कि 852 जनता ये ज अधिक आकड़े, अभी हम जानेंगे उससे अधिक आकड़े है या नहीं है, अगर वो ध्यान केंदरित करते और जनता को ये कहते कि म्यूसिपल कांसिल आने वाले वक्त में इन तमाम वाइलेटर्स के एगेंस्ट में क्या सक्त कारवाई करने जा रही है, ये ना हो कि किसी पर्सनल एटक करना, ये हमारे जर्नलीजम के भी खिलाफ है, कवरेज करना कि किसी एक व्यक्तित्त के वारे में आप फोकस करें और किसी पर प्रहार करें उसके व्यक्तिवर्चावी पिभी पर, चलिए इस वक्त हम मौझूद है, यहाँ हमारे साथ है, इस विशे पर बात क करने के लिए स्रीमती सुनीता चाबरा जी जो एंटी करॉप्शन एंड क्राइम प्रिवेंशन के नैशनल वीमन जो है चेयर परसन है वो इस वक्त हमारे साथ है और दूसरे चैनल भी हमारे साथ है जो हम उनसे जानकारी लेंगे मैडम सबसे पहले हमारे चैनल में आपका स्व अबोमन लोगों ने देखा है इस पर निउस से निकल के क्या सामने आ रहा है आपको क्या लग रहा है यह जनता के लिए थी या फिर कोई वैक्तिगत कारण से था सबसे पहले तो मैं कहना चाहरी हूं जो कल का निउस जो फ्लैश हुआ था उस निउस में तो अनुजिए ऐस से लग रहा था कि जैसे वह बिल्कुल परसनल खुंदक निकाल रहे हैं देखे जब मुनसिपल काउंसल की मीटिंग हुई है जिसमें अजंडा कुछ और होता है यह बातें कुछ और कर रहा है तो मैं यह बात नहीं समझ पा रही हूं कि किसी भी एक आदमी की ओपर में बात हैं उन में से कितने के जो है ऐसे हैं कि जो आज तक कभी किसी ने नमी नहीं लिया और इतने वाइलेशनव में आप देखया मेरे पास मैं आपको मुद्देखके बात के साथ मैं पूरी प्रूफ के साथ बता रही हूं कि जितने वालेशन इन्हों रहमान ने 820 या 20 के मैं आपको पूरी जो है इसकी हिस्ट्री है और यह पूरी है यह 2,012 तक की है और इसके बाद आप 22 तक क्या अंकड़े बताइगे कितने हो सकते हैं तो यह तमाम वाइएलेटेट वाइट वाइडिश्य से आप मैं खुद नहीं दिखाऊंगी आप खुद आप निकाल कर किसी भी एक पेपर को निकाल लीजे आपको बता चल जाएगा कि यहां पर कितनी बिल्डिंग वोईलेट हैं तो सारे बिल्डिंग में जितने हैं यह पर्टिकुलरी इनका जो काम है वो ना करते वे आप एक ही आदमी पे ध्यान केंद्रीत किया जा रहा है इसका मतलब तो साफ साफ यही नजर आ रहा है कि वो पर्टिकुलरी एक ही आदमी पे पर्सनल चीजे निकाल रहे हैं तो मैं जानना चाहती हूं कि एक वाइस चेयर्मेन होने के नाते उनका क्या काम है अभी जो मुंसिपल जो collection हुआ है इतने दो साल के बाद में इतने लोगों ने इतने इंतिजार करें कि हमारी गाओं के लिए हमारी जगह के लिए हर जगह के कुछ ना कुछ एक अच्छा काम होगा लेकिन ये उस मुद्दे से हट करके ये मुद्दा कुछ और किसी एक ही आदमी पर किंद्रित करने जा रहे हैं जनता मैडम एक्चली ये नहीं जानना चाहती है वायलेशन क्या हुआ है जो भूख से तरस्त है जिनका मिनिमम काम नहीं ह करने जा रहे हैं लेकिन इस बारे में जो विशय पर उठाया गया है केंद्रविंद्यू केवल एक व्यक्ति था और तमाम जो लोग थे उस पर कारवाई क्या होगी और आगे चलके क्या करने वाले हैं आपको नहीं लगता ये जानकारी जादा जरूरी थी जनता के लिए न लेकिन यहां पर मैं देख रही हूं मेरे तरीके से अगर देखा जाएए मैं अपनी सोच के हिसाब से बोलती हूं कि यह जो चीजें हैं यह बिल्कुल गलत जा दिशापर जा जा रहा हैं और यहां मैं मेडिया से भी दरखास करती हूं कि जो मेडिया पर्टिकुलरी एक ही बंदे को आप तार्गेट करते हैं तो इसमें मुद्दा क्या है आप वालेशन की बात करते हो लोगों को बिल्डिंग हटाने की बात करते हैं मुझे एक बात समझाई दीजे कि जिस जगह में काउंसलर रहता है जो अजीज रहमान होंगे चौंप होंगे चौंप तो पूरा ह मैं वहीं की पैदाइशिय हूँ मैं तो मतलब यह जानती हूँ कि वहां पर ना तो कोई पट्टा है ना तो कोई बिल्डिंग प्लान है अगर यह वाइस प्रेस्टिटेंट ये बात बोल रहा है कि यह बिल्डिंग सुधी प्रैश शर्मा का यह बिल्डिंग इस वालेशन क्यों नहीं उस बिल्डिंग के उपर में क्यों नहीं बात की जाती है आप यह चीज़ें देखिए ना आप किसी को भी उठा सकते हैं लेकिन आप यह देखिए कि उस जगा पूंगी चौंप के ऐसे कोई घर नहीं है जो कि वाइलेशन में नहीं आता है या तो फिर आप इतना नहीं अगर आप अच्छा काम करना चाहते हो गाउं के लिए या अपने अपने एरिया के लिए वाड नंबर छे के लिए उन्होंने किया कि आज तर्क कुछ एक काम बता दीजिए कि मैंने ये पर्टिकुलरी इन गरीबों के लिए इस बस्ती के लिए उसने क्या किया आप बटाएं वह उस्ष्टी में कमसे कम नहीं रिए सब्सक्राइब एस सोगे उपर बिच civilians लड़के यंग लड़के उन लोग सारे दिन फिर नशा करते हैं वह मन्दी की सीडियों में बैट जाते हैं मैं तो बैम तो चहारी हूं कि मैं वहीं क्यों मैं आपको प्रूफ की साथ तो उनको तो यह काम करने चाहिए ना कि एक इंसान के लिए उपर से वहां बच्चों को कुछ काम करा जाए खेल कूद का कुछ विवस्था की जाए वह काम तो वह करी नहीं रहे और अब इतना ही अगर जनता कि आप सेवा कर रहे तो फोंगी चों को रेगुलाइस कीजे वहां के बिल्डिंग को कीजे दस साल वहां पे मैंने लड़ाई लड़ी है इस बात के लिए क्यूंकि और मैं आपको यह आपके चैनल के मादियम से यह भी बता दू कि बुद्धिस मिशन के नाम पर जिस जगह पर यह काउंसलर है उस मिशन का मैं एक चेर परसन होती हूं हमारे एक अपना ग्रूप है बुद्धिस्ट का उस पे भी मैंने इसे तीन-चर साल पहले भी इस विशह पर बात भी तब तो इन्होंने वहां पर यह कह है और जहां तक मैं आपको और भी बताना चाहरी हूं कि इसमें आप वालिशन के बात करें वह खुद नियामत अजीज रह्मान वह खुद क्या करता है वह जो वह क्या पर बिजनस पहले करता था आप तो बोलते हैं कि तहीया एक बिजनस अव्मैन है बिजनस आइकोन है किस चैनल ने ये बात कही है उसके कोई रिपोर्टर ने तो अजीज रह्मान पहले क्या करता था उसका भी तो कुछ बिजनस था वो ऐसे तो नहीं आ गया और बिजनस था तो वो क्या बिजनस करता था आज वो कांसलर बन गया तो लोगों ने उनको मतलब यह समझ समझने लग इसके पीछे के बेग्राउंड देखा जाए तो इसके पूरी हिस्ट्री मैं आपको बता दूं तो मैं नहीं चाहती कि पर्टिकुर्ली मैं किसी एक परसंट के बारे में जैसे वो बोल रहे हैं किसी के बारे में मैं तो मतलब इनको इतने टाइम से जानती हूं कि मैं इसके इन और उट सब बता दूं लेकिन मैं वो नहीं करना चाहरी हूं लेकिन जो आपके चैनल ने मुझसे जो सवाल करोगे मैं उसके एक एक जवाब देने के लिए तयार हूं कि जिस तरीके से अजीज रह्मान जहां से शुरुआद किया था और आज जहां है वो अपने पिछल मेरे पास एक रिपोर्ट है इसके खुद के इतने सारे क्राइंज हैं मैं आपके चैनल को दिखाना चाहती हूं यह देखिए वो दूसरों पर बोल रहे हैं यह आप देखिएगा जरा कैमरा पर यह देखिएगा यह अजीज रह्मान के 10 केस चल रहे हैं इस वक्त और यह तो सिफ 10 केसं इंट्री में है नजानी और कितने ऐसे केसिस हैं जो बताएंगे इसमें सबसे पहले जो है इनका narcotics case है, drugs के हैं, इसमें sections भी दिए वे हैं, आप देख लीजिए, मैं आपको इनके copy भी दे देती हूं, ठीके और आप ये भी देख लीजिएगा, इनके narcotics के साथ में, इसने कुछ filmों भी बनाई हैं, जो की बहुत गंदी एक पिक्टरे होती है उसने भी काम किया है ऐसी ये हर काम करता है उसके बाद आज ये counselor बनने के बाद में आज ये लोगों को इस तरीके से बाते कर रहे हैं किसी एक बंदे के ऊपर में किसली है क्या इसका personal इंटरस्ट है इन चीजों में मैं ये जानना चाहा है वो गिफ्टेड है गिफ्टेड है जी अब गिफ्टेड देने वाला बंदा भी जो है वह IMFC का जो ओनर है मिस्टर अली अभी हाल ही में जिनको जेल हुआ है इनको गिफ्ट किया है आप बताइए कि इनका रिष्टा उनके साथ क्या है जो कि एक दस दस से बारा लाग का स्कॉर्पियों किसी को गिफ्ट कर दे मैं यह जानना चाहिए यह गाड़ी का डॉकुमेंट है यह गाड़ी का नंबर है आप देख सकते यह यह बड़ा यह पर आसीन है तो यह जो बंदा है हमने हाल हाली में पूरा डिटेल यह कोई मिस्टर अली है जिनको अठाइस साल की सजा भी बच्चा केरला में पढ़ रहा था वहां से उसका किड्नैपिंग किया गया उसके बाद हाजी पैसे मांगे गए फिरोती के पैसे मांगे गया उसके यह क्राइम प्रिवेंशन के पत्पे हैं अभी चेयर परसन के तो आप अपने तरफ से क्या कदम उठाएंगे मैं तो खुद अब यह चाहती हूं कि इस तरीके से चीजों को दुबारा से इंक्वारी किया जाए और इनको यह भी पता किया जाए कि जैसे अब कि यह पूंग कर दीजिए कि यह जो है फेक रिपोर्ट अफिशियल रिपोर्ट है अब बताईए कि अजीज रह्मान तो 90 में आया है अंडर्मन वो तो लोकल में नहीं है अब एक क्रिमिनल कर जो है संबंद किसी एक कांसलर के साथ है जो कि अभी आज के देट पर वह वाइस चेयर परसन बना हुआ है मुनिसिपल में लेकिन अभी इसका बिल्डिंग भी जो है वाइलेशन में तो इस विशे पर न्यामत ने क्यों कुछ नहीं मुद्दा अभी आपको मालूम होगा मेडम कि चार-पंच दिन पहले का बात है मैंने खुद हाइलेट किया था वहां का उपर में हां मैटसी की उसमें तीन फ्लोर था फिर चार बना पांच बन गया अब छे में भी उन्होंने एक हॉल टाइप बना रखा है अब बताएए उसमें इतने ऐसे लगते हैं जैसे किसी चॉल में हम रह रहे हैं और उपर से उसमें अगर कोई इंसिडेंस खुदा नखास्ता हो यह आप देख सकते हैं आप टेस्ट करवा लिजिए और पूजिए और इस तरके के आदमी के साथ में इस तरह अजीजुर्रह्मान के संबंद है तो इससे क्या कहा जाएगा यह मैं आपको पूछती हूं आप बताइए कि ऐसे लोगों के साथ संबंद है और बातें वह एक किसी एक परसंड की बाद में बात कर रहे हैं वह खुद क्या कर रहे है है दो है य्या जाहिर होता है कि यह तार जो है भहत ही लंबा तरीका से ā Bayern जूड़ा हुआ और जिसे हमारे जो रोटमन के इसे व्हुवन परिपाand के जो जूड़ा हुआ जो पबलिक को दिख तो नहीं रहा है लेकिन रिख इंट्र्म चल रहा तो मेडम जी और यह दूसरा जो बशाब यह जो कहां की रिपोर्ट है मेडम भी ज़ैंट剛 मेंने की यह और चलिए देख लेते हैं CID के रिपोर्ट है CID के रिपोर्ट है CID के रिपोर्ट में आप देख लीजेगा कि ये नियामत को जैसे बता रहे हैं कि ये फूंगी चौंग का पैदाइश है जो की बिल्कुल भी नहीं है ये आप कैसे कह सकती है कि यहां की पैदाइश नहीं है इसलिए क्यूंकि मैं खुद फंगिचों में रही हूँ मेरा जनम वहीं का है मेरा घर परिवार वहीं का और मैं वहीं रहती हूँ और यह जिस साल का बता रहा है 82 का उस टेम पे मैं खुद 12 साल की थी तो यह वहां कहां से जन्मा है और उस टेम पे तो फूंगिचों में ऐसा कोई घरी नहीं था यह तो जहां तक मेरी अपनी जानकारी है वह नाइंटीज में आया है वह तो मुझे तो यहां तक भी लग रहा है कि वह लोकल में भी नहीं आ रहे और वह प्री 42 का यह दिखा रहे इसका मतलब आप चैनल वाले जो दोनों लोकल्स हैं इनसे भी पुराने हैं वह प्री 42 तो मे मेरे मा, मेरे मा, मेरे बाओ जी, मेरे नाना, मेरे नानी हमारे मतलब प्री 42 हम शुरू से बर्मी आज तक आ रहे हैं जो कि लोकल से भी मतलब पुराने हमारे हैं तो यह अजीज रह्मान इसमें कहां से प्री 42 में आ रहा है मैं तो यह भी दर्खास्त करूंगी कि प्री 42 का जो लोकल सेटिफिकेत है उसकी व donor कीज़ें कि वह सुपाट प्रिफिर निया कि इन्व को परशी कहिए यह यह पर इंटिटु अधार पर इनνοकलल primi刷ाय का पैदाश है यह बले कहीं पादा लेकिन मैं चोन नहीं था उच 좋은 मेरी जानकरी के हिसाब में है वो 90s के आजस पास में जो है इनके family जो है फंगिचों में आया और इनके family business पुराने ताला चाबी का business है नकली चाबी बनाते थे यह और नकली चाबी बनाने का result आप जानते हो कि क्यूं बनाया जाता है और पिछले इसके crime में भी बहुत सारी चीज़ें सामने खुलके आई हुई हैं जो कि आप देख सकते हैं चोरी की भी इसकी रिपोर्ट है और इससे ज़्यादा आपको क्या मैं प्रूव दूँ मैं आपको इसकी कॉपी भी दे दूँ अब हम यह जानना चाहेंगे मैडम यह तमाम जानकारिया आपने दी और कहीं न कहीं ऐसा लग रहा है कि यह अब जो यह पूरा केस है और यह जो मैटर है यह अब आमने सामने की हो गई है उन्होंने कुछ इल्जामात लगाए हैं जो ब प्रेक्तिगत तोर पे लगाए है उन्होंने अब जो है जो सवालात आपने खड़े की है और आप बतार क्राइम प्रिवेंशन यूनिट की आप लोग जो करवाई करेंगे आगे का आगे की रनीती क्या होगी और आप लोग इस पे आप किस तरह की करवाई करेंगे इन तमा तो दिन की इनकी इनकारी करओंगी अपने क्राइम ब्रांच में लेकर के मैं यहां सी यह करना चाहरे हूं एंटी कर्णू के ठूह मैं इसकी इनकारी करवाएंगे और जितने इन के पुराने केसे से सब के रिजल्ट मैं निकलवाँगी चलिए यह आपने जाना आप सतार भाई आप कुछ पूछना चाहेंगे मेडम मेरा अपकी जो सामने जो पेपर रखा हुआ है यह तोड़ा दिखाई यह बिल्कुल आप किसी भी एक कॉपी निकाल लीजिए यह कॉपी है यह हैडो वार्ड नंबर एक का है यह पूरा वाइले इसमें से बहुत सारा दिया हुआ है और दूसरा दिखाई यह आप इसमें से कहीं से भी निकाल लीजिए कहीं से भी आपको यह सारे वाइलेशन ही मिलेंगे यह वाड नंबर वाइलेशन का यह तो सिर्फ मेरे पास 2012 तक की है आप 2022 का अब वाइलेशन होता है यह कब से कब का यह दो 600 12 बारा तक का है 2,000 के बाद का अवी तक का canceled बारा के बाद और आकरे और बढ़ सकते हैं बढ़19ному मे vibration अवन दोजना के नहीं का मेरा हिसाब यह दो से 3000 काश वोगा दो से 37 में और भी और दो आखिरू horizonत में पूरे सामने नहीं आया है एक और बात आपकी इसमें कहना चाहती हूं कि एक वंदे के उपर में जब यह बात बोला जा रहा है कि सुधी प्रायशर्मा का इतने सारी बिल्डिंगें है यह सब वैलिड है और वालेशन में आता है मैं सिर्फ एक ही बात कहना चाहरी हूं कि इतने तमाम चीज़ें जब बन रही थी तब यह अजीज रह्मान कहा था तब तो इसके हिसाब से यह तो 2012 से भी कांसलर इसमें है तो उस टाइम पर इन्होंने क्यों नहीं रोका आज यह क्यों इस मुद्दे को उठा रहा है और उठ चाहे कोई वी बजया हो किसी भी पद पे आसीन होने के बाद उस कुरसी की उस सीट की गरीमा को रहना चाहिए चाहे वो सुधी प्राय शर्माजी की बात हो या किसी और वक्ति विशेष की किसी एक पे केंद्रित करकर के वार नहीं होना चाहिए ना ही हमारे जर्नलिजम में या लाओ है और ना ही किसी और व्यक्ति को जो एक respectable पत पे बैठे हो उसको भी ये शोभा नहीं देता है कि वो आपसी रंजिश या किसी और वज़े से किसी एक व्यक्तिकत आदमी पे केंद्रित कर वो अपना बयान दे सर मैं एक बात और कहना चाहरी हूँ कि जैसे यहाँ पे हमारे local channels media है जो 4-5 है इसमें particularly मैं नाम नहीं देना चाहरी हूँ लेकिन एक ऐसा ही channel है जो हर बार सिर्फ इन ही चीज़ों को दिखाया जा रहा है या तो उस channel के साथ इनका कोई connection होगा या उसके साथ कुछ ना कुछ तो beneficial होगा जो हर बार हर बार एक ही channel एक ही बातें बोलता है तो मैं यह जानना चाहरी हूँ कि क्या media का यह शोभा देता है media को यह तो personal चीज़ें हो गई है या तो वो अपना media को personally लेकर चले आम public के लिए तो वो काम नहीं कर रहे है उनको लगता है कि इस आदमी को अगर या किसी एक particular person को आप बदनाम करोगे और उसी मुद्दे को उसी बात पर केंदरित करते जाओगे तो मुझे नहीं लगता कि वो public के लिए काम कर रहे है वो उसका personal interest है चलिए बहुत बहुत धन्यवाद तमाम पक्षों को यहाँ पे सुनीता चावरा जी को सुनने के बाद और ये पूरे बयान बाजी जो उस तरफ से हो रही है और इनका जवाब जो इनोंने दिया है अपने तरीके से और देख सकते हैं कई सवाल छोड़े जा रहे हैं पीछे ये हजारों की तादाद में violation हुए जो यहाँ के कॉस्ट बिल्डिंग है उनके पूरी कॉपिया है जो यहाँ इनके पास मौझूद है ये भी कई सवाल पूछ रहे हैं क्या municipal council के पास इनके original आकड़े वाकी में मौझूद है अगर मौझूद है तो वो कहा है और कारवाई क्या केवल एग वेक्ती पे हो या फिर कारवाई उन तमाम लोगों पे किया जाएगा इसका आसवाशन जनता मांग रही है इसकी जवाब जनता मांग रही है अंडमानिकोबर दीव समो का और ये municipal council खुद इसकी जिम्मेदार है और municipal council के जो पदादिकारी है जो आसीन है इस वक्त कुरसी पे विराजमान है उनको देना होगा जनता को ये जवाब कि आप अगर कारवाई करना चाहते हैं तो एग वेक्ती नहीं सब के उपर अगर करना चाहेंगे तो किस तरीके से करेंगे क्या आप में वो दम है अगर नहीं है तो आप जो बेरोजगारी है जो भुकमरी है लोगों की जरूरत है दिन के प्रती दिन के हर वर्ड में फुटपात का मसला है इस पे गौर्व किजिए और इसको जल से जल पून करने की कोशिश कीजिए इससे जनता खुश होगी ना कि ये तमाम नोग जोग से इसी के साथ मैं अनुपदत्ता कैमरामें थोमस के साथ निउस शंघर्ष आस तक झाल झाल